Hello friends, welcome to my YouTube channel. Chapter 2 से example 7 करेंगे। डिवाइड द पॉलिनोमियल 3x की पावर 4 माइनस 4x की पावर 3 माइनस 3x माइनस 1। इसे आपको डिवाइड करना है by x minus one. X minus one से डिवाइड करना है। तो पहले तो इसे हम डिवाइड के फॉर्म में लिख लेते हैं। जिससे डिवाइड करना है वो बाहर लिखा जाएगा और जिसे डिवाइड करना है वो अंदर लिखा जाएगा। तो इसमें सबसे पहले आपको ये ध्यान देना है कि ये दोनों चीज़ें, ये जो दोनों Polynomials हैं ना, ये अपनी डिग्री की जो डिग्री होती है इनके अंदर वेरिएबल की, उसकी डिक्रीजिंग ऑर्डर में होने चाहिए। जैसे मुझे यहाँ पे ये x माइनस वन लिखना है, तो यहाँ x की डिग्री है, पावर जो है ये 1 है और यहाँ पे फिर x है ही नहीं, तो यानी ऑलरेडी ये ठीक लिखा हुआ है। इसे मैं देखता हूँ तो यहाँ पहले 4 आ रहा है, फिर 3 आ रहा है, फिर 1 आ रहा है और फिर यहाँ पे x है ही नहीं, तो ये भी ठीक लिखा हुआ है। अगर कभी किसी क्वेश्चन में ऐसा नहीं होता है तो आपको वो आगे पीछे करके ठीक कर लेना होता है। तो सबसे पहले मैं ये टर्म लिखूंगा 3x की पावर 4 वाली, फिर इसके बाद लिखनी है मेरे को माइनस फोर एक्स की पावर 3 वाली। अब यहां आप देख रहे हो कि x का वेरिएबल 2, ऐसी कोई टर्म नहीं है, जब वो है ही नहीं, लेकिन आप उसकी जगह बना लो क्योंकि नीचे x का स्क्वायर आएगा और वो जो x का स्क्वायर वाला टर्म आएगा नीचे, वो आपको स्क्वायर की टर्म के नीचे ही लिखना पड़ेगा। तो जब यहाँ स्क्वायर की कोई टर्म नहीं है, x स्क्वायर की कोई टर्म नहीं है, तो मैं उसे ऐसे लिख सकता हूँ 0 एक्स स्क्वायर। ये जस्ट मैंने जगह बनाई है, और फिर माइनस थ्री एक्स और आगे माइनस वन। ये जगह मैंने इसलिए बनाई है आपको ये समझाने के लिए क्योंकि जो टर्म्स होती है ना, वो लाइक टर्म लाइक टर्म के नीचे ही लिखी जाती है। जैसे एक्स स्क्वायर की कोई टर्म आएगी तो एक्स स्क्वायर के नीचे ही लिखी जाएगी। तो ये मैंने कर लिया। अब इसका डिवीजन हम स्टार्ट करते हैं। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट आपको ये ध्यान रखना होता है कि हर बार एक टर्म को कैंसिल करना होता है। हमारे पास जो डिवाइजर है वो है x माइनस वन और हमें सबसे पहले टर्म कैंसिल करनी है थ्री एक्स की पावर 4। तो मुझे इसे किसी ऐसे नंबर से मल्टीप्लाई करना है ताकि मेरी जो पहली टर्म है ना वो आ जाए थ्री एक्स की 4। अब उसके लिए मुझे क्या चाहिए, यहाँ पे एक x तो है, एक तो x का क्यूब चाहिए क्योंकि x का क्यूब और x मिलके x4 हो जाएगा, और नंबर चाहिए मेरे को 3, तो यहाँ मेरे को 3 चाहिए। इट मीन्स थ्री एक्स क्यूब से मैं इससे मल्टीप्लाई करूंगा।
थ्री एक्स क्यूब। यही मेन चीज़ होती है इसके अंदर, यही आपको पता करना होता है। अब पहली टर्म तो वही आएगी जो आप चाहते हो, क्योंकि आपको ये कैंसिल करनी है, दूसरी कुछ भी आ सकती है। तो थ्री एक्स क्यूब को जब दूसरे वाले टर्म से मल्टीप्लाई करोगे यानी माइनस वन से, तो ये माइनस थ्री एक्स क्यूब आ जाएगा। तो ये चीज़ आपको क्यूब के नीचे लिखनी है, ये रही क्यूब की टर्म, तो यहाँ लिखोगे माइनस थ्री एक्स का क्यूब। इसके बाद इसे आपको सब्ट्रैक्ट करना होता है, थोड़ी जगह एक्स्ट्रा छोड़ के नीचे के जो साइन होते हैं वो चेंज हो जाते हैं, यानी कि उल्टे हो जाते हैं सब्ट्रैक्शन के अंदर। ये प्लस का है तो ये माइनस हो जाएगा, ये माइनस की टर्म है ये प्लस हो जाएगी। अब ये प्लस और ये माइनस ये कैंसिल हो गए, और यही इसके अंदर हमारा पर्पस होता है, हर बार एक टर्म को कैंसिल करना होता है। तो ये एक स्टेप हो गया। अब जो कुछ भी है उसे आप सिंप्लीफाई कर लीजिए। यहाँ पे ये तो खत्म ही हो गया, x की पावर फोर, x की जो थ्री की टर्म है वो देख लीजिए, माइनस का फोर और प्लस का थ्री, तो इनके कॉफिशिएंट सोल्व हो जाएंगे। तो ये हो गया माइनस वन एक्स की पावर थ्री। वन हम कभी लिखते नहीं है क्योंकि वन नेचुरली ऑटोमेटिकली अगर कुछ नहीं लिखा कॉफिशिएंट तो वो वन ही माना जाता है। तो हम इसे सिंपली माइनस एक्स क्यूब लिख सकते हैं। तो माइनस एक्स क्यूब तो यहाँ से बच गया, और ऊपर जो कुछ भी है उसे उतार लेते हैं। ये मैं ज़ीरो एक्स स्क्वायर को भी उतार लेता हूँ, माइनस थ्री एक्स को भी उतार लेता हूँ, माइनस वन। अब नेक्स्ट स्टेप के लिए मेरा सवाल तैयार है। अब यहाँ पे मेरा पर्पस होगा कि माइनस एक्स क्यूब इसे मुझे ख़त्म करना है, एलिमिनेट करना है। तो डिवाइजर पे देखिए, ध्यान दीजिए, x माइनस वन है, लाना क्या है मेरे को पहली टर्म माइनस एक्स क्यूब। तो x तो है यहाँ पे, तो एक तो x का स्क्वायर चाहिए, और क्योंकि माइनस में आना चाहिए तो ये माइनस चाहिए, तो माइनस हो गया, एक्स स्क्वायर और x मिलके यानी मल्टीप्लाई होके x का क्यूब आ गया। तो ये नंबर मेरे को पता चल गया कि अगला जो मेरा मल्टीप्लिकेशन होगा वो इससे होगा, माइनस एक्स स्क्वायर से। तो पहली टर्म तो ये आएगी ही जो हमको चाहिए, माइनस एक्स क्यूब। दूसरी कुछ भी आ सकती है, माइनस एक्स स्क्वायर को माइनस वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस माइनस प्लस हो गया और एक्स स्क्वायर वन जार एक्स स्क्वायर हो गया। तो माइनस एक्स क्यूब तो मैंने लिख लिया है, अब ये प्लस एक्स स्क्वायर लिखना है, ये यहाँ पे लिखा जाएगा प्लस एक्स और ये स्क्वायर। अब आपको पता चला होगा कि शुरू में ही मैंने एक्स स्क्वायर की जगह क्यों बना ली थी।
अब इसे हम सब्ट्रैक्ट करेंगे, साइन चेंज हो जाएगा, यहाँ माइनस का है तो ये प्लस हो जाएगा और ये प्लस है तो ये माइनस हो जाएगा। ये प्लस का और ये माइनस का सेम टर्म्स है, कैंसिल हो गई। यही हमारा पर्पस था। यहाँ पे सिंप्लीफाई कर लेते हैं। ये माइनस का वन है और ये ज़ीरो, ज़ीरो का मतलब है इसमें कोई इफेक्ट होगा ही नहीं, तो आंसर जो आएगा वो भी आपका माइनस ही आएगा, माइनस एक्स स्क्वायर। और जो ये बच गया इसे कॉपी कर लेते हैं, माइनस वन। तो ये दो प्रोसीजर हो गए। अभी हमारा पर्पस है ये जो माइनस एक्स स्क्वायर है इसे आपको एलिमिनेट करना है। अब फिर से आप डिवाइजर पे ध्यान दीजिए, x माइनस वन है आपके पास और यहाँ पे आपको टर्म चाहिए माइनस एक्स स्क्वायर, ये लानी है आपको ताकि ये इसके बराबर हो जाए और एलिमिनेट हो जाए। तो एक x तो है, एक तो आपको x चाहिए ताकि x और x मिलके मल्टीप्लाई होके एक्स स्क्वायर हो जाए, क्योंकि आंसर माइनस में चाहिए तो ये वाली चीज़ आपको माइनस में चाहिए, माइनस का x। तो ये पता चल गया, यहाँ पे लिख लेते हैं माइनस एक्स। अब इससे जब मल्टीप्लाई करेंगे तो पहली टर्म तो यही आएगी जो हमको चाहिए, माइनस एक्स स्क्वायर, और दूसरी माइनस और माइनस मिलके प्लस हो गया और एक्स वन ज़ार एक्स हो गया, तो प्लस एक्स, ये एक्स के नीचे लिखा जाएगा क्योंकि ये एक्स की टर्म है। अब इसे सब्ट्रैक्ट कर देते हैं तो साइन चेंज हो जाएंगे नीचे वालों के, ये माइनस का है प्लस हो जाएगा, ये प्लस है ये माइनस हो जाएगा, प्लस का एक्स स्क्वायर माइनस का एक्स स्क्वायर कैंसिल हो गए, माइनस का थ्री और ये माइनस का इसका कोफिशिएंट वन है तो माइनस और माइनस ऐड हो गए, माइनस फोर एक्स हो गया। यहाँ पे इसे कॉपी कर देते हैं माइनस वन को। अभी यहाँ पे माइनस फोर एक्स है और यहाँ जो हमारी सबसे कम डिग्री है वो भी एक्स ही है। आप इक्वल तक इसे एलिमिनेट कर सकते हो। इक्वल से मेरा मतलब है जैसे यहाँ x की पावर वन है तो x की पावर वन वाली टर्म को आप कैंसिल कर सकते हो। लेकिन अगर आपका क्वेश्चन में कभी ऐसा आ जाए कि यहाँ पे x की पावर टू है और यहाँ पे x की पावर वन है, फिर आप उसे ख़त्म नहीं कर सकते, यानी इसके अंदर अभी इसको ख़त्म करने की गुंजाइश है। तो इसे अब एलिमिनेट करना है हमको माइनस फोर एक्स को। तो डिवाइजर पे फिर से ध्यान दीजिए, x माइनस वन है, हमको लेके आना है माइनस फोर एक्स, तो x तो यहाँ ऑलरेडी है, सिर्फ हमें माइनस फोर से मल्टीप्लाई करना है। तो ये चीज़ हमको पता चल गई, तो यहाँ ऊपर लिखेंगे हम माइनस फोर। हम माइनस फोर से जब x को मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस फोर एक्स आ जाएगा जो कि हमें चाहिए, और दूसरा क्या आएगा, माइनस और माइनस मिलके प्लस हो गया और फोर वन ज़ार फोर हो गया। ये नंबर है, नंबर के नीचे लिखा जाएगा जो कांस्टेंट है।
अब इनके सब्ट्रैक्शन करने के लिए साइन चेंज होंगे, ये माइनस का है तो ये प्लस हो गया, ये प्लस का है तो ये माइनस हो गया। प्लस का फोर एक्स माइनस का फोर एक्स कैंसिल हो गए और यहाँ माइनस का फोर और माइनस का वन, माइनस माइनस ऐड होके माइनस का फाइव आ गया। अब आप यहाँ पे कुछ नहीं कर सकते क्योंकि यहाँ पे वेरिएबल है ही नहीं और यहाँ पे वेरिएबल की पावर वन है। तो जब यहाँ पे रिमाइंडर में आपका वेरिएबल होता ही नहीं है और डिवाइजर के अंदर वेरिएबल जो है उसकी पावर यहाँ वाले से ज़्यादा होती है तो फिर वहाँ सवाल ख़त्म हो जाता है। ये जो माइनस फाइव आप देख रहे हो ये तो हो गया इस क्वेश्चन का आर फॉर रिमाइंडर, और जो ऊपर आया है ये आपका क्वोशेंट हो गया, क्यू फॉर क्वोशेंट। ऐसे आप इनकी डिवीजन करते हैं। क्वेश्चन खत्म। नेक्स्ट क्वेश्चंस के लिए नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए गुड बाय।